नमस्कार दोस्तों, health online में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको भुने चने के साथ गुड़ खाने के फ़ायदों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, भुने चने खाने से सेहत को काफ़ी फ़ायदे होते हैं, लेकिन जब इसके साथ गुड़ का भी सेवन करें तो यह हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक फ़ायदेमंद साबित होता है। मर्दों के लिए इसे खाना काफ़ी बढ़िया होता है। अक्सर पुरुष बॉडी बनाने के लिए जिम में जाकर कसरत करते हैं, ऐसे में उन्हें गुड़ और चने का सेवन ज़रूर करना चाहिए। यह उनकी सेहत के लिए बहुत अधिक लाभकारी है। चलिए दोस्तों, जानते हैं इससे शरीर को कौन-कौन से फायदे होते हैं। नंबर एक दोस्तों, चेहरा निखारने के लिए। इसमें जिंक होता है जो त्वचा को निखारने में मदद करता है। मर्दों को रोजाना इसका सेवन करना चाहिए, जिससे उनके चेहरे पर चमक बढ़ेगी और वे पहले से ज़्यादा स्मार्ट और सुंदर दिखाई देंगे। नंबर दो दोस्तों, मोटापा को कम करने के लिए। दोस्तों, गुड़ और चने का सेवन हम मोटापा को कम करने के लिए भी किया जाता कर सकते हैं। यह हमारे मोटापे को कम करने में लाभकारी है। नंबर तीन दोस्तों, कब्ज़ दूर करने के लिए। दोस्तों, अगर आपको कब्ज़ जैसी समस्या है, कब्ज़, एसिडिटी या पेट फूलना जैसी कोई भी समस्या है, तो आप गुड़ और चने का सेवन ज़रूर करें। यह आपकी सेहत को बनाए रखेगा और कब्ज़ जैसी समस्या को दूर करने में लाभकारी है। नंबर चार दोस्तों, दिमाग को तेज करने के लिए। गुड़ और चने को मिलाकर खाने से दिमाग तेज होता है। इसमें विटामिन बी सिक्स होता है जो याददाश्त को बढ़ाने में बहुत ही कारगर होता है, जिससे हमारा दिमाग तेज होता है। नंबर पाँच दोस्तों, दांत मजबूत करने में। इसमें फास्फोरस होता है जो दांतों को काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके सेवन से दांत मजबूत होते हैं और जल्दी नहीं टूटते हैं। नंबर छः दोस्तों, हार्ट के लिए। जिन लोगों के दिल की जुड़ी समस्या है उनके लिए गुड़ और चने का सेवन काफ़ी फायदेमंद है। इसमें पोटासियम होता है जो हार्ट अटैक से बचाव करता है। नंबर सात दोस्तों, हड्डियां मजबूत करने के लिए। गुड़ और चने में कैल्शियम होता है जो हड्डियों को मजबूत करता है। इसे रोजाना सेवन करने से गठिया के रोग में भी काफ़ी फायदा होता है। नंबर आठ दोस्तों, पुरुष रोगों के लिए। चने और गुड़ खाने वाले व्यक्ति को सदैव जवानी का एहसास रहता है। कमजोरी दूर होने से शरीर हष्ट-पुष्ट रहता है, शरीर में बलवीर्य तेज बना रहता है। दोस्तों, इसीलिए हमें हर रोज़ गुड़ और चने का सेवन ज़रूर करना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना।